Hello everyone, welcome to my channel get to learn. मैं आशा करती हूँ कि आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो हमारे पिछले वीडियो में हम लोगों ने जाना था कि MOAMORIYA REBELLION का स्टार्टिंग कैसे हुआ था। आज के हमारे इस वीडियो में हम लोग जानेंगे MOAMORIYA REBELLION के फर्स्ट फेज़ के बारे में कि पहले चरण में MOAMORIYA REBELLION में क्या-क्या चीज़ें हुआ था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले एक इन्फॉर्मेशन आप लोग थोड़ा करेक्ट कर लीजिएगा कि एक्चुअली में क्या हुआ था। राघा मोरान को ही पनिश किया गया था और नाहर खोरा सोइकिया का ही कान काट दिया गया था। इस इन्फॉर्मेशन को आप लोग थोड़ा करेक्ट कर लीजिएगा। फिर देखिए हम लोग MOAMORIYA REBELLION में क्या-क्या इवेंट्स हुआ था उसके बारे में जानेंगे। तो हम लोगों को तो पता चल गया था कि MOAMORIYA REBELLION कैसे स्टार्ट हुआ है और मोआमारियास का वन एंड ओनली ऑब्जेक्टिव क्या था कि कैसे अहोम रूल यानी अहोम के शासन को कैसे ख़त्म किया जाए। और इसी वजह से क्या हुआ, 1769 के अंत में मोआमारियास ने 7000 सोल्जर को इकट्ठा कर लिया और उन्होंने MOAMORIYA REBELLION करने के लिए अपना पूरा अनुमति यानी अपने आप को पूरी तरह से तैयार कर लिया था। और फिर इसी वजह से एक बार क्या हुआ कि अहोम के साइड से एक ग्रुप, जब वे लोग मोरान एरिया में, जहाँ पे मोरान ट्राइब के लोग रहते थे, उस एरिया में गए थे टिम्बर कलेक्ट करने के लिए, जैसा कि वो लोग करते थे। और जब वे लोग उस मोरान ट्राइब के एरिया में गए थे टिम्बर कलेक्ट करने के लिए, तो क्या हुआ, वहाँ पे उन लोगों के ऊपर हमला हो गया। मतलब मायामारा सत्र मोआमारियास ने उन लोगों के ऊपर हमला बोल दिया। और फिर उसके बदले में राजा ने, मतलब अहोम किंग ने भी 2000 सोल्जर भेज दिया। लेकिन उसमें क्या हुआ कि अहोम राजा, अहोम किंग, किंग को डिफीट देखना पड़ा, मतलब उनको हार का सामना करना पड़ा। और मायामारा, मायामारा यानी मोआमारियास का उस फाइट में जीत हुआ था। और ये देख के बहुत सारे लोग मायामारा सत्र को ज्वाइन करने लगे, क्योंकि वो लोग बहुत एक्साइटेड हो गए थे उस विक्ट्री यानी उस जीत से। और फिर लक्ष्मी सिन्हा ने भी क्या किया, उसके बदले 14,000 सोल्जर का एक झुंड तैयार कर दिया। और जो 14,000 सोल्जर का ग्रुप यानी 14,000 सोल्जर का एक आर्मी लक्ष्मी सिन्हा ने जिसको स्टार्ट किया था, उसके कमांडर कौन थे? उसके कमांडर थे हरनाम भिटोरवाल फुकान। और बाद में क्या हुआ, लेकिन इस जब ये इन लोगों ने वार किया, उस वार में भी फिर से आहोम को हार का सामना करना पड़ा और जीत फिर से मोआमारियास का हुआ। और जब वे लोग हार गए, इस कमांडर को यानी हरनाम भिटोरवाल फुकान को बंदी बना लिया गया था। और फिर क्या हुआ, मोआमारियास धीरे धीरे उन्होंने सोराईदेव हिल को पार कर लिया। और इधर क्या हुआ, आहोम किंग लक्ष्मी सिन्हा और उनके जो ऑफिसर्स थे वो लोग गुवाहाटी भागने का प्लानिंग कर रहे थे। और उसी वक्त क्या हुआ, मोमारियास ने उनके कैपिटल यानी रोंगपुर को कैप्चर कर लिया। और कैप्चर करने के बाद उन्होंने आहोम किंग लक्ष्मी सिन्हा को जयदोल में कैप्चर करके रखा, उनको उधर बंदी बना के रखा। और जो कीर्ति चंद्र था, कीर्ति चंद्र और दूसरे ऑफिसर्स को उन्हों उन लोगों ने एलिफेंट स्टेबल में बंदी बना लिया। फिर क्या हुआ, मोआमारियास ने नाहर खोरास के बेटे यानी रामाकांता या फिर जिसको रामानंदा भी बोला जाता है, उसको थ्रोन पे बिठा दिया, उनको मतलब उसको सिंहासन पे बिठा दिया। और जो राघा मोरान था उसको बोरबोरुआ बना दिया। और जितने भी हायर पोस्ट थे सब पोस्ट उन्हों उन मोआमारियास ने कैप्चर कर लिया। और ऐसे क्या हुआ कि जो अहोम ऑफिशियल्स थे जिन्होंने मोआमारियास के ऊपर बहुत ज़्यादा अत्याचार किया था, उन अहोम ऑफिशियल्स को मार दिया गया। और फिर क्या हुआ, धीरे धीरे जो रॉयल सत्र था, हम लोगों को पता है रॉयल सत्र और मोआमारिया मतलब मायामारा सत्र के लोग बिल्कुल ही एक दूसरे के खिलाफ थे। और मायामारास को तो अभी टाइम स्टार्ट हो गया था और इसी बात से रॉयल सत्र के लोगों को मायामारा सत्र का गुस्सा झेलना पड़ा। और फिर मायामारा सत्र के लोग रॉयल सत्र के लोगों को फोर्स करने लगे, वो लोग अब कॉमन लोगों को फोर्स करने लगे मायामारा सत्र ज्वाइन करने के लिए। और इसी बात से क्या हुआ, धीरे धीरे मायामारा सत्र का जो पॉपुलैरिटी बढ़ रहा था वो कम होने लगा। और इस बात का किसने फ़ायदा उठाया, जो आहोम के सपोर्टर्स थे, उन लोगों ने इस बात का भर भरपूर फ़ायदा उठाया। और फिर उन लोगों ने क्या किया, मोआमारियास जो थे, क्योंकि उन लोगों के हाथ में पावर आ गया था और इस बात से मोआमारियास के लोग अभी एक दूसरे में ही वो लोग फाइट करने लगे पावर के लिए।
और इस बात का भरपूर हम लोगों को पता है, आहोम के ग्रुप लोग इस बात का भरपूर फ़ायदा उठा रहे थे। और इससे क्या क्या उन लोगों ने, एक मणिपुरी प्रिंसेस थी जिनका नाम था कुरंग नयनी, उनकी मदद से उन्होंने क्या क्या रागा मोरान का हत्या कर दिया। और फिर जितने भी दूसरे ऑफिशियल्स थे रामाकांत के साथ, उन लोगों का भी मर्डर कर दिया गया। और बाद में उन लोगों ने लक्ष्मी सिन्हा जिसको बंदी बनाया गया था उसको फिर से सिंहासन में बिठा दिया और ऐसे करके उनको अपना सिंहासन वापस मिल गया। और हम लोगों को पता चल गया कि फिर से आहोम किंग का जिसको बंदी बनाया गया था उनको अपना सिंहासन फिर से वापस मिल गया। और ऐसे करके ही आहोम रूल यानी मोआमरिया का जो रेबिलियन था उनका phase 1 का खत-, एंडिंग ऐसे हुआ था। अगर आप लोगों को आगे के कहानी के बारे में जानना है तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.